गाइस आपने कई बार ये देखा होगा कि आपके व्हीकल स्पेशली जो बाइक्स वगैरह है, उसमें कोई भी पार्ट ख़राब हो जाता है तो उसको रिप्लेसमेंट करने के लिए आप जाते हो, आप उसका रिप्लेसमेंट जो यूनिट लगवाते हो तो उसकी जो क्वालिटी है वो कहीं ना कहीं आपको उसमें फ़र्क देखने को मिलता है। वो उसकी जो क्वालिटी है वो थोड़ी सी आपको डाउन देखने को मिलती है। तो उसका एक और यहाँ पे एग्जांपल मुझे देखने को मिला है। तो ये है फिनिक्स का जो बल्ब है, हेडलाइट बल्ब मेरी पल्सर एन बाइक में जो लगा था तो ये हो गया था ख़राब। अब ये ब्लू टिंज में इस तरह का बल्ब आता है, आपको ओपन मार्केट में ये नहीं मिलेगा। मैंने बहुत खोजा, ऑनलाइन भी काफ़ी देखा, लेकिन कहीं दिखा नहीं मुझे। तो मैंने फाइनली ये बजाज के सर्विस सेंटर से इसका पार्ट कोड निकाल के इसको परचेज़ किया। लेकिन इसमें की क्वालिटी में मेरे को काफ़ी डिफरेंस देखने को मिल रहा है। आप देखो इसका जो ब्लू टिंज है वो काफ़ी डिफाइन है, काफ़ी ज़्यादा बेटर है बजाय इस वाले के। तो मुझे कहीं ना कहीं ये अच्छी समझ में आई कि यार जो रिप्लेसमेंट पार्ट होते हैं उसको क्वालिटी में कहीं ना कहीं कंप्रोमाइज़ किया जाता है। आप ये क्लियर देख सकते हो इसकी जो ग्लास है वो काफ़ी ज़्यादा मतलब अच्छे से यहाँ पे ब्लू टिंज है वो डिफाइन है। हालाँकि इसमें इस तरह का काफ़ी कम यहाँ पे, तो मुझे डाउट है कि इसकी जो रोशनी है, इसकी जो लाइट है वो उस तरह से वाइट मेरे को नहीं मिलेगी, कहीं ना कहीं उसमें थोड़ा बहुत फ़र्क देखने को मिल सकता है। तो ये वाला ओरिजिनल बल्ब मेरी जो स्टॉक हेडलाइट है उसके साथ आया था और इसको मैंने अभी परचेज़ किया है। ये देख सकते हो आप इसका डब्बा और ये इसका पार्ट कोड। तो काफ़ी इसमें मैंने ढूंढा था ओपन मार्केट में, बट ये देखने को नहीं मिला, तो मुझे फाइनली वहाँ से परचेज़ करना पड़ा। लेकिन मुझे नहीं पता था कि इसकी क्वालिटी में ये डिफरेंस है दोनों की ग्लास में थोड़ा सा, हाँ क्लियर एक्चुअली नज़र आ रहा है इसमें फ़र्क। तो देखते हैं कि किस तरह का एक्चुअल में इसकी लाइट में क्या डिफरेंस देखने को मिलेगा। आप कभी भी पार्ट्स वगैरह को बदलवाने की जल्दी ना करें। अगर थोड़ा बहुत प्रॉब्लम मतलब थोड़ा बहुत उन्नीस बीस हो गया कोई पार्ट आपका स्टॉक जो लगा है बाइक के साथ या फिर गाड़ी के साथ, तो उसको बदलवाने की जल्दी ना करें। क्योंकि कई बार हमें देखने को मिलता है कि बाइक मैन्युफैक्चर जब होती है तो उसमें जो पार्ट लगाए जाते हैं वो ज़्यादा अच्छी क्वालिटी के होते हैं, उससे कॉम्प्रोमाइज़ कम किया जाता है और बाद में जो स्पेयर पार्ट बेचती है कंपनी तो उसकी क्वालिटी में कहीं ना कहीं फ़र्क हमें देखने को मिलता है। कई बार कई बार ऐसा होता है कि हमें इस तरह का फ़र्क नहीं भी देखने को मिले, लेकिन कई बार ही हमें देखने को मिल जाता है। ऐसा बहुत बार देखा गया है। क्लच प्लेट वगैरह की बात करें और भी कई सारी चीज़ों में ये चीज़ें हमें देखने को मिल जाती हैं। तो बस इस वीडियो का मकसद यही था कि मैं आ, दिखाना चाहता था कि मुझे इस तरह का फ़र्क नज़र आया है दोनों ही, जबकि दोनों का जो आप देख सकते हो यहाँ पे स्पेसिफिकेशन है और मॉडल नंबर है वो एकदम एग्जैक्ट है, कोई भी फ़र्क नहीं है यहाँ पे। बट इससे एक्चुअल में यही फ़र्क आएगा कि इसकी जो लाइट है काफ़ी मेरे को वाइट देखने को मिलती थी, हो सकता है इसकी उतनी वाइट ना मिले और उसमें येलोइश एक वहाँ पे एलिमेंट आ जाए लाइट में। तो बाकी देखेंगे इसको लगा के कि कैसा इसका लाइट का थ्रो है, किस तरह से इसका जो ओवरऑल परफॉर्मेंस है वो कंपेयर टू जो स्टॉक वाला है उसके में।